दोस्तों, बबलू भाई तो बच्चों को छोड़ने चले गए हैं और ये यहाँ इन्होंने अंशी ने और अंश की मम्मी ने कबूतरों को सुबह सुबह दाना खिला दिया है। तो तो चट कर गए हैं, देखो। दोस्तों, नमस्कार, अगली वीडियो शुरू कर रहे हैं और ये देखें, काफ़ी सारे कबूतर आके सुबह सुबह अपना दाना जो है अपने हिस्से का चट कर गए हैं। तो दोस्तों चल रहे हैं हम भी। दोस्तों रात में बारिश आई, मौसम बहुत अच्छा हो गया, अभी ठंडी हवा चल रही है, बारिश आएगी दोस्तों फिर से, मौसम ख़राब है तो अपना नीचे करके चल के काम कर लेते हैं। टिंग टोंग, आप भी आ जाए, चाय नाश्ता कर लें, टिंग टोंग। दोस्तों एक बार नीचे आ लिए हैं और काफ़ी तेज़ तूफान चल ही रहा है दोस्तों। रात में देखो बारिश आई थी, अब दोस्तों मौसम खुल गया है, फिर दोबारा बारिश आने के लिए तैयार है। और यहाँ दोस्तों एक बार पापा जी का गर्म पानी लगा देता हूँ, पापा जी नहाएंगे। और दोस्तों फिर जो है कुट्टी कुट्टी काट लेते हैं एक बार। दोस्तों रात में कुट्टी कटी नहीं थी, लेकिन दोस्तों बात वही है, दिन जो है सुबह ऐसा नहीं निकलता जैसा हम चाहते हैं। दिन दोस्तों अपनी मर्जी से निकलता है, कोई ना कोई घटना घट जाती है। दोस्तों रात में एक बड़ी बुरी घटना हुई जो आपने पहले देखा होगा पापा जी के और बबलू भाई की वीडियो में। सोनू भाई थे हमारे गांव के, वो रोडवेज में नौकरी करते थे, तो रात में ड्यूटी से आते हुए वो हादसे का शिकार हुए, एक्सीडेंट हो गया उनका, तो उनका जो था देहांत हो गया, उनकी मृत्यु होगी। दोस्तों बड़ा दुख हुआ सुनते ही, सुबह सुबह पता चला। तो दोस्तों यही है कि फिर झटपट अपना जैसे भी होता है थोड़ा बहुत काम निपटा कर उनका चलते हैं, पता लेते हैं उनका कहाँ कहाँ कैसे कैसे हुआ। दोस्तों बहुत बहुत बुरा हुआ, बहुत ही गलत। ऊपर वाला उनकी आत्मा को शांति दे। दोस्तों आधी उम्र में चले गए भाई, अपना एक और अच्छा साथी अपने बीच में नहीं रहा, बहुत दुख की बात। दोस्तों चारा काट लेते हैं, ये अंदर वाले गोले इसमें रला लेंगे नेपियर में, फिर ये वाले जो गोले आए थे कल, कल के और परसों के थे दोस्तों, इन्हें अंदर रख देंगे। बाकी जो सूखी पत्ती है उसे जो इनमें से निकलेगी पत्ती, क्योंकि मम्मी तो हमारी तरह काटती नहीं, मम्मी तो छांट लेती हैं सब अलग अलग। तो दोस्तों चल रहे हैं फटाफट कर लेते हैं, फिर देखते हैं। दोस्तों चारा कट गया है, अब यहाँ जो पत्ते वत्ते आए हैं साइडों में दोस्तों इनकी सफाई करेंगे, गोले उतारेंगे दोस्तों। इसमें जो है आज गोबर ज़्यादा नहीं है, भरेंगे नहीं ज़्यादा, काम निपटा लेते हैं दोस्तों फटाफट। दोस्तों ये देखो दो गायें हैं। <clears throat> दोनों में से कोई सी दूध नहीं दे रही, अब तो उसका भी छोड़ दिया हमने, लाल का। और ये देखें आप, सुबह से जब से मैं उठा हूँ, इनके ही इर्द गिर्द घूम रहा हूँ। उधर बबलू भाई ने चक्की चलाई हुई है, उसमें अपना खाने का आटा पीस रहे हैं। तो दोस्तों फलावा देखो कितना फैल गया, ये देखें आप यहाँ। तो दोस्तों ये काम पशुओं के पीछे होता है, दस पशु होते जब भी इतना ही फलावा फैलता, और दो हैं तो तब भी इतना ही फैलता है। लेकिन ये एक राहत रहती है, अगर कहीं से हम आ रहे हैं देर सबेर तो बहुत ज़्यादा काम हमें वैसे फैला हुआ नहीं मिलता। अब तो जो है पूरी रात के ये यहाँ थे अपना जो भी गोबर पेशाब इन्होंने कर रखा था, चारा भी काट दिया दोस्तों। अब आज का और कल का हो जाएगा, कल शाम तक का। तो क्योंकि दोस्तों गायें हैं तो खत्ती बहुत हैं। तो ये देखें आप, अब इसमें जो है सफाई उफाई करेंगे। ट्रॉली तो दोस्तों पता नहीं वे जब मैं जा नहीं पाया, क्योंकि दोस्तों घर में ही लगे रहते हैं, बच्चे छोड़ के आने फिर लाने, तो इस हिसाब से काम चलता रहता है। देखें आप कितना फैलावा फैलता है। तो दोस्तों यही बात है कि अगर आप पशु रख रहे हैं तो मेरी पहले भी यही बात थी और मेरी आज भी यही बात है कि एक दो पशु सेल परचेज के हिसाब से और एक आध पशु जो है अपने दूध पीने का और थोड़ा बहुत दूध जो है खल चोकर चूरी का, दाने के, दवाई गोली के हिसाब का दूध जो है बिकना भी चाहिए। क्योंकि दोस्तों भैंस के दूध जो है उसके रेट बहुत हैं, गाय का तो गाँवों में तीस बत्तीस रुपये लीटर से ज़्यादा नहीं है। तो दोस्तों यही है कि इस बात को समझें और जो है <laughs> किसी भी तरह से परेशान ना हो। तो <clears throat> थोड़ा मम्मी रहती हैं तो राहत इसलिए हो जाती है क्योंकि मम्मी के पास में है कोई ना कोई आया रहता है, तो मम्मी अपने हिसाब से काम कर लेती हैं। तो दोस्तों यही चीज़ है। तो अब नहीं जा पाए हैं वहाँ भी तो कैसे कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अभी जो है दो भाई आके पापा से मिल के गए, फिर दोस्तों उनका भी चाय पानी देखा। वो दोस्तों वीडियो में आए नहीं बेचारे, वो लोग कह रहे थे कि हम यहाँ पास के गाँव में ही कोई बीज, नया बीज, गन्ना बीज देखने आए थे। तो <clears throat> दोस्तों जैसे वो आए तो उन्हें वो कोई नया लगा ही नहीं, उन्हें कोई वो वैरायटी ऐसी लगी बढ़िया। क्योंकि दोस्तों मोबाइल में वीडियो देखने में और अपनी आँखों से वीडियो देखने में हर चीज़ का फ़र्क हो जाता है। इंसान की हाइट का भी फ़र्क हो जाता है कि आपने कोई बड़ा और छोटा देखा, लेकिन आपने अगर आपने वो रियल में देखा तो वो आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखाई देगा। तो दोस्तों ये चीज़ है, आप किसी चीज़ की ज़मीन पर बैठ के वीडियो बनाओ, नीचे बैठ के, और किसी चीज़ की फिर ऐसा खड़े होकर बनाओ, तो दोस्तों मीटरों का फ़र्क आ गया। मीटर से मतलब तीन साढ़े तीन फीट का। तो दोस्तों यही है कि हर चीज़ को थोड़ा सा समझें और तभी उसमें आगे करें। क्योंकि दोस्तों अब ये दो गायें हैं, ये गाय आगे चल के भी आएगी। दोस्तों इसका दूध मैं छोड़ने के लिए इसीलिए इन पर जोर दे रहा था कि दोस्तों अब जो है हम एक प्योर साहिवाल गाय का दूध ले रहे हैं, चार पाँच लीटर दूध ले लेते हैं उसका, बिल्कुल प्योर साहिवाल गाय है। और दोस्तों कभी भी गाय का दूध बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रहता, तो उस गाय का दूध हल्का है, इतने में ही अपना बच्चों के पीने का और चाय पानी का काम चल जाता है। क्योंकि दोस्तों आपकी अपनी इच्छाएं हैं, आप जब चाहें ना काबू कर सकते हैं। तो <clears throat> अति तो किसी भी चीज़ की बुरी है। देखो सुबह से शाम तक मेरी एज जो है चालीस के पार जा रही है तो मैं भी अगर हरदम दूध के सहारे रहना चाहूँगा तो दोस्तों एक एक हवस वाली, एक अति वाली बात होगी कि मुझे दही भी चाहिए, कटोरा भर के, मुझे तो मट्ठा भी चाहिए, मुझे तो तीनों टाइम दूध भी चाहिए। तो दोस्तों ये चीज़ें गलत है। रात के टाइम में एक छोटा सा गिलास, हल्की सी चुटकी भर हल्दी उसके साथ में उबली हुई हो और थोड़ा सा गुड़ या शक्कर के साथ में मिल जाए। वैसे दोस्तों दूध हमेशा फिक्का पीना चाहिए, फिक्का दूध अच्छा रहता है। औषधियों के साथ में उबाला गया हो तो बहुत बहुत बढ़िया है। तो दोस्तों अब कर रहे हैं इसे फटाफट और यहाँ से फिर दोस्तों निकल चलते हैं, देखते हैं कैसा होता है, कहाँ चलते हैं। दोस्तों अब मैं फिर से नीचे आ गया हूँ आराम करके। <clears throat> दोस्तों मम्मी जी नहीं आई हैं आज भी, कौशल जो मामा का बेटा लेकर आएगा। और दोस्तों अब मैं जो है मांगे भाई के पास में जो नया कटड़ा आया है उसकी वीडियो बनाने जा रहा हूँ। दोस्तों ये जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ ये आपने कई दिन पहले ही देख ली है। तो वीडियो की सेटिंग ऐसी चल रही है, व्लॉग थोड़ा लेट चल रहे हैं और जो डायरेक्ट वीडियो बनती है वो दो दिन पहले ही आ जाती है। तो दोस्तों चल रहे हैं फटाफट, फिर आकर थोड़ा सा यहाँ काम धाम करेंगे। तो <clears throat> दोस्तों वैसे यहाँ बिल्कुल साफ पड़ा है, देखें ये भी जो है बिल्कुल बढ़िया अपना चारा वारा खा के दोस्तों यहाँ बिल्कुल साफ़ कर दिया था। और दोस्तों इस जगह की कमी की वजह से बुग्गी इसमें से हटा दी थी, यहाँ से कनेक्टिंग बिल्कुल साफ़ कर दिया था यहाँ बढ़िया। ये देखें सकेर वकेर का बिल्कुल बढ़िया कर दिया था। अब दोस्तों इसमें से दोबारा से इन्हें छिट्टा का लगाएंगे, क्योंकि ये देखें यहाँ दोबारा से फिर रेडी हो गई है, उठ गई है। क्योंकि दोस्तों इसे मैंने सुक्का ही डाल दिया था, चूरी चोकर सुक्का ही लगा दिया था इसे। अब दोस्तों इसे जो है ये डाल देंगे यहाँ से खल चूरी चोकर जो भिगा रखा है, करीब सात आठ घंटे का भिगा हुआ है, वो डाल देंगे इसे। तो सो आता हूँ मैं वीडियो बना के। और दोस्तों ये वो पत्ते हैं जो चारे में निकल जाते हैं, थोड़ी मशीन सेटिंग मांग रही है तो वो करेंगे इसकी। तो ये निकाल दिए थे अलग, ये भी इनके नीचे डाल देंगे, सूखा होगा इनके। तो दोस्तों चल रहे हैं टिंग टोंग, खेत की तरफ से भी घूम के आएंगे। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो शुरू कर रहे हैं। दोस्तों आज परिवार में ही हमारे एक ताऊ जी काफ़ी बुजुर्ग हो रहे थे, सतासी अठासी साल के, वो गुजर गए। तो दोस्तों उनके जो है उनका अंतिम संस्कार करने के बाद में आ गए हैं दोस्तों, यहाँ बैठ गए हैं। अब दोस्तों ये यहाँ काम धंधा करेंगे थोड़ा बहुत पशुओं का। फिर दोस्तों ट्रॉली भी भरनी है, कल दोस्तों भरी नहीं गई थी, तो अब जो है जो भी नहाना धोना होगा ट्रॉली भरने के बाद ही। तो दोस्तों हमारे यहाँ जो है तीन दिन में के अंदर अंदर जो है, बल्कि दो दिन के अंदर अंदर दोस्तों तीन मौतें हो गई हैं। और बड़ा ही अफसोस इस बात का हुआ कि जैसे ताऊ जी ज़्यादा बुज़ुर्ग, एक बार पीछे हटवाओ पापा, आगे ज़्यादा आगे ले गया हो। ताऊ जी ज़्यादा बुज़ुर्ग हो रहे थे तो उनका तो सभी को ये रहा कि भाई स्वर्ग से धार गए, मुक्ति पा गए, एज बहुत हो रही थी। लेकिन दोस्तों सोनू भाई का सभी को बहुत दुख है, बड़ा दुख है। आधी उम्र में सोनू भाई चले गए, रोडवेज की नौकरी भी कर रहे थे और दो तीन जगह ज़मीन भी बोई हुई थी। आपने पहले जो था लोहान वाला, जो बबलू भाई ने वीडियो बनाई थी, लोहान वाला जो गन्ना जोतने का जो एक कृषि यंत्र उन्होंने चलाया था, और दोस्तों बड़ी अच्छी वो ट्रेंच विधि की खेती कर रहे थे, चालीस बयालीस इंची की खेती कर रहे थे, किसी के खाद ढूंढ रहा है इधर से। तो दोस्तों अपने भाई बड़े प्यारे भाई थे और ज़िंदगी में शायद हम उन्हें भुला भी ना पावें। तो बड़ा दुख इस चीज़ का हुआ क्योंकि दोस्तों हमारे साथ में एक बात है, मैं पूरे परिवार की तो कहता नहीं, लेकिन दोस्तों अपनी कहता हूँ और अंश की भी, कि जो हमारा बेटा है अंश, वो जो है मेरी तरह ही जो है किसी के भी दुख को अंदर तक महसूस करता है। तो अब मेरी ये कमी कह लो या कुदरत की तरफ से ये चीज़ है ऐसी, तो दोस्तों मैं अंदर तक उस दुख को महसूस करता हूँ, तो इसलिए मुझे कई दिन बड़ा अफसोस रहता है। लेकिन दोस्तों ऊपर वाले के सामने, भगवान के सामने, उस परवरदिगार के सामने कुछ कर नहीं सकते, चलती नहीं है किसी की, ना वो कभी अपना नाम लेवाता के ऊपर वाले ने ऐसा कर दिया, बस एक बहाना सा बन जाता है। तो दोस्तों सोनू भाई का भी एक ऐसी कहानी सी होगी, किस्सा सा हो गया। जब तक हमारे बीच में थे बड़ी हंसी मजाक करते थे, मजाक हंसी मजाक की बहुत आदत थी, जैसे हमारे राहुल भाई की भी बहुत हंसी मजाक की आदत थी, तो सोनू भाई भी बहुत हंसी मजाक करते थे। तो दोस्तों बस अब अपने दुख को काबू करते हुए लगते हैं दोस्तों काम में, काफ़ी टाइम हो गया, तो मम्मी नहीं आ रही है अभी, तो दोस्तों कर लेते हैं काम, फिर जो है देखेंगे, फिर थोड़ा ट्रॉली भरेंगे। टिंग टोंग। दोस्तों यहाँ से साफ सफाई तो कर ली है, तो दोस्तों थोड़ा सा टाइम है अभी बच्चों के आने में, खाना खाने में, ट्रॉली जोड़ने में। तो दोस्तों यहाँ से बुग्गी में सब भर लिया है। दोस्तों अभी थोड़ी देर के लिए आया था, मेरे लिए काम बढ़ा के चला गया, क्योंकि वो कुट्टी काटने की भी सीखता है, ट्रॉली जोड़ने की भी सीखता है, ट्रैक्टर भी जोड़ना सीखता है, स्टार्ट करना, क्योंकि दोस्तों छोटा बच्चा है। अगर हमारे घर में जो है लोहार का काम होता, मिट्टी के बर्तन बनाने का काम होता, या हम कहीं खेतों में जाया करते, मजदूरी करते, तो दोस्तों बच्चा वो ही सीखता है जो अपने बड़ों को देखता है सोसाइटी में अपनी में जहाँ रह रहा है। हमारा बिल्कुल शहरी माहौल होता तो बच्चा वही करता, गेम खेलता, ऐसी बोलचाल रहती, सोसाइटी में पार्क में खेलने जाता। तो दोस्तों वही चीज़ है, बच्चा वही सीखता है। हम ये सोचें कि हमारा बच्चा गलती कर रहा है, नहीं, बच्चा गलती नहीं कर रहा, बच्चा अपनी एज से ज़्यादा बातें सीखने की कोशिश कर रहा है, तो हमें उसे सपोर्ट करना चाहिए। बल्कि दोस्तों बच्चों को तो, छोटे बच्चे को तो फ़ोन से जितना बचा लें उतना ही बढ़िया है। ये हमने देख लिया। अब दोस्तों एक काम करते हैं, लाल गैया को जो है बाहर धूप में बाँध देंगे नहला के, क्योंकि दोस्तों यहाँ नहलाना इसलिए ज़रूरी है, पूरी सर्दियों से देखो यहाँ फुई लग रही है, जो मैंने सफाई करी है अभी यहाँ सारे में यहाँ फुई लग रही है। तो दोस्तों यहीं खड़ खड़ी हुई को नहलाएँगे इसे, पाइप पाइप हल्का चला लेंगे, ताज़ा पानी भर लेंगे बाल्टियों में, तो दोस्तों डिब्बे से नहलाएँगे इसे, क्योंकि ये खुजली कर रही है छोटी छोटी, इसका मैल की वजह से दिक्कत हो रही है इसे। यहाँ देखें तो दोस्तों इस पाइप इसे गद्दे को भी पलट देंगे दूसरी तरफ से, और यहाँ पूरे में जो है रगड़ रगड़ के धो देंगे, सफाई हो जाएगी। तो आज एक गाय को नहला रहे हैं, कल फिर दूसरी को नहला देंगे, वहाँ धूप में बाँध देंगे बाहर। टिंग टोंग। दोस्तों ये बाल्टी भर कर रख ली है, क्योंकि पाइप चलाने वाला कॉन्सेप्ट दोस्तों मेरा जो है सही नहीं रहता, क्योंकि मुझे बार बार यही लगता रहता है कि पाइप से बहुत ज़्यादा पानी वेस्ट हो रहा है। अब दोस्तों मान लिया हमें घर धोना है, एक महीने में या दो महीने में घर धोना है सारा, तो चलो पाइप चला लो। रास्ता धोना है तो पाइप चला लो, चलो ये, क्योंकि मोहल्ले में कई घर जो हैं अपनी लेटरिन जो है, क्योंकि दोस्तों जंगल में करके आते थे, घर से दूर करके आते थे। आज का जो मोरल ऑफ द स्टोरी रहेगा यही रहेगा कि ये जो घरों के ये औरतें आगे पीछे कर रही हैं कि और कुछ काम नहीं है, तो चलो समरसेबल चलाया और वो लेटरिन के पास में चला दिया, उसमें लेटरिन की जो सीट है और दोस्तों वो उसमें से जो है कच्चा पक्का सब मलबा निकल के यहाँ नालियों में बहा फिरता है। तो दोस्तों बीमारियाँ भयानक इसलिए भी फैल रही हैं, क्यों? क्योंकि पहले घर से बाहर जाते थे लेटरिन करने, वो जंगल में जो था जज्ब हो जाती थी, मिट्टी में मिल जाती थी कीड़े मकोड़ों के द्वारा। आ रहा हूँ। और दोस्तों अब ऐसा नहीं है, अब तो घरों में ही सड़ावा सड़ा रहे हैं और गड्ढे, इससे पहले गड्ढा उसे जो है काली राख रूपी खाद में बदले, उससे पहले उसे ज़्यादा पानी के सहारे से निकाल के, अब तो समरसेबल का ये यूज हो रहा है, वेस्टेज ऑफ पानी और वेस्टेज ऑफ सब कुछ ये हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा। तो दोस्तों हम नहला लेते हैं गाय को।